सबजीयों में दाल चीनी को मसाले के रूप में परियोग किया जाता है और इस चुटकी पर मसाले के फायदे अनेक है यह कैंसर समेत और अन्य बिमारियों को कम करने में ही मदद करता है बता दे कि ये मसाले सिहत के लिए बहुत फाइदे मंद होते हैं और घर पर खाना बनाने में भी इसका परियोग किया जाता है इन मसालों का परियोग सब्जी के स्वाद को बढ़ाने के लिए किया जाता है और सभी मसालों के अपने अपने गुण होते हैं और ऐसा ही एक मसाला दालचीनी कहलाता है। यह मसाला कई गुनों की खान माना जाता है। और दालचीनी का परियोग हर घर में स्वाध बढ़ाने में भी किया जाता है। बता दे की कई लोग सबजी में इसे डालने के लिए especially बजार से खरीद कर लाते हैं। और आज इसी के गुणों को लेकर हम आपको इसके बारे में बता रहे हैं कि कैसे डालचीनी हमारे स्यहत को fit रखने में हमारी मदद करता है डालचीनी के दिवाने दुनिया के हर देश में होते हैं और सब छोटा और देश वो या बड़ा सभी दालचीनी का परियोग करते हैं लेकिन इसकी मातरा सबजी में स्वाध अनुसा ही डाली जाती है बता दे कि आपको आधा चमच या एक चमच दालचीनी का परियोग करना चाहिए जबकि इसके बारे में विशेशक्यों का कहना है कि हर दिन एक अधिक मातरा में दालचीनी लेने पर पेट, लिवर, फिड्नी समंदी दिक्कत हो सकती है और इसी के साथ वहीं इसके लाब भी हमें देखने को मिल जाते हैं और इसे स्वायमित मातरा में खाया जाता है अब आगे बढ़ने से पहले ये जानते हैं कि आखिर ये दालचीनी आती कहां से है आप लोग जानते होंगे कि दालचीनी की खुश्पू बेहरी शांदार होती है गौर तलब है कि ये सबजी के साथ साथ केक बनाने में भी इसका परियोग किया जाता है बता दे कि दालचीनी का पेड होता है और पेड के तने की खाल निकाल कर उसे सुखा देते हैं और फिर इसका रोल करके एक श्टिक नुमा बना ली जाती है और काफी लोग इसे प्रीज कर भी इसका परियोग करते हैं अब आप सभी को इसके फायदे भी जानना जरूरी है दालचीनी मुख्य रुप से एंटी फंगल एंटी ऑक्सिडेंट होती है साथी साथ आपको ये भी बता दे कि मसालों में पॉली फेनल्स नामक प्लांट कंपाउंड पाया जाता है और यह एक एंटी ऑक्सिडेंट का काम करता है और यह तक तो दालचीनी में भी आमतोर पर पाया जाता है यह मसाला एंटी बैक्टीरियल एंटी फंगल होता है इसका परियोग चाइनीज भरवल दवाओं में किया जाता है और यह बैक्टीरियल और फंगल संक्रमन से बचाने में काफी मदद करता है और साथी विएरस या भैक्तिरिया का असर होता है दालचीनी मी ऐसे वाईरस से निपटने का गुन होता है जो नियमी समय मात्रा में सेवरं करने से से इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है और ऐसे वास्त नहीं आते हैं। यूरो रिपोर्ट पर्यावरन पोस्ट सब्सक्राइब करें पर्यावरन पोस्ट